Hello students, welcome to Edumitra. तो आज के इस लेक्चर में हम मिलकर समझने जा रहे हैं class 6 social science के geography book, जिसका नाम है the earth our habitat के फर्स्ट चैप्टर को, जिसका नाम है the earth in the solar system. तो इस चैप्टर से पढ़ने से पहले हम समझ लें कि geography सब्जेक्ट होता क्या है, यानी geography सब्जेक्ट में हम किस चीजों के बारे में, किन चीजों के बारे में पढ़ते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि geography एक ग्रीक वर्ड से आया है जिसका नाम है जियोग्राफिया, और उसका मतलब होता है अर्थ डिस्क्रिप्शन। यानी geography दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है जियो और एक है ग्राफी। जियो का मतलब होता है हमारा अर्थ और ग्राफी का मतलब होता है डिस्क्रिप्शन। तो geography सेक्टर में हम बेसिकली पृथ्वी के बारे में पढ़ते हैं, हमारे अर्थ के बारे में पढ़ते हैं और बाकी प्लेनेट के बारे में पढ़ते हैं, solar system वगैरह के बारे में पढ़ते हैं, उसके क्लाइमेट के बारे में, उसके वेदर के बारे में या उसके टोपोलॉजी वगैरह के बारे में। तो आज का हमारा चैप्टर है the earth in the solar system. तो आज के इस लेक्चर में इसका कंप्लीट समरी दूंगा, जिससे आपको इस चैप्टर का कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग हो पाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर ऐसे ही एजुकेशनल रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, यहाँ में दिया हुआ है, if you look at the sky at night, it seems to be filled with many tiny shiny objects that are bright, other are dim. They seem to be twinkling. आपने अपने आसमान में देखा होगा, आप जब भी आसमान में देखोगे तो छोटे-छोटे स्मॉल ऑब्जेक्ट्स दिखते हैं जो कि कुछ बहुत चमकीले होते हैं और कुछ थोड़े कम चमकीले होते हैं और वो टिमटिमाते रह सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं वो क्या होते हैं? हाँ, वो होते हैं तारा यानी स्टार्स। तो आप देख सकते हो यहाँ geography में हम पृथ्वी से जुड़े चीजों के बारे में पढ़ रहे हैं। तो हमने अभी देखा है स्टार्स के बारे में। स्टार्स क्या होते हैं? टाइनी शाइनी ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि ब्राइट हो सकते हैं या कुछ डिम भी हो सकते हैं, यानी कम चमकीले भी हो सकते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं? ट्विंकल करते हैं। So once in a month we see full moon night of a fortnight later. You can see it at all. It is new moon night और अमावस्या। तो मैं आपको बता दूं कि आपने चांद को यानी हमारे मून को बहुत सारे शेप्स में और साइजेस में देखा होगा। कभी मून पूरा हमारा पूरा कंप्लीट सर्कल होता है, कभी वो कुछ इस प्रकार का होता है, या कभी वो बिल्कुल ही छोटा होता है, जिसको हम, इसको हम बोलते हैं फुल मून, इसको बोलते हैं हम हाफ मून, इसको बोलते हैं हम क्रीजेंट मून। तो आपको पता है कि इस सारे मून्स को वगैरह को हम कब कैसा क्यों ऐसा क्यों होता है।
तो पहले हमने देखा कि जब अमावस्या यानी जब फुल मून नाइट होती नाइट होती है तो उसे हम बोलते हैं पूर्णिमा, और जब न्यू मून होता है तो उसे हम बोलते हैं अमावस्या, यानी जब हमारा न्यू मून होगा तो वो होगा हमारा अमावस्या, और जब हमारा फुल मून होगा तो वो होगा पूर्णिमा। तो आप बेसिकली ये याद रखना, अगर न्यू मून तो अमावस्या उसको बोलते हैं हम, अगर हमारा फुल मून होगा तो उसे हम बोलते हैं पूर्णिमा। तो the sun, moon, stars and planets, all those objects shining in the night are called celestial bodies. यानी वो सारा बॉडीज जो आसमान में हम देखते हैं, या हमारा सन, हमारा सूर्य, हमारा मून, चंद्रमा या तारे जिसके स्टार्स और प्लैनेट्स। तो प्लैनेट्स आपके लिए हो सकता है कि नया टर्म हो, ये प्लैनेट्स होता क्या है? तो आपको एक हमारे प्लैनेट के बारे में बेसिकली पता होगा, हमारा अर्थ, हमारा पृथ्वी। तो ऐसे सारे जो बॉडीज होते हैं आसमान में होते हैं उसे हम बोलते हैं सेलेस्टियल बॉडीज, यानी खगोलीय पिंड, ऐसा जो कि इंटर स्पेस में होते हैं। तो some celestial bodies are very big and hot. तो कुछ कुछ इसमें से क्या होते हैं कि बहुत बड़े होते हैं और बहुत गर्म भी होते हैं, जैसा कि हमारा सन देख सकते हो आप कितना गर्म होता है। They are made up of gases, वो क्या होते हैं बेसिकली गैस से मिलकर बने होते हैं। Have their own heat and light, और उसका खुद का हीट होता है, ताप होता है, और खुद का लाइट यानी खुद का रोशनी भी होता है। आप हमारे सन को भी देख सकते हो, उसका अपना हीट है, हमें सन के प्रेजेंस में गर्मी भी लगती है और उसका लाइट भी है जो कि हमारा दिन को उजाला कर देता है। So they emit in large amount, और वो बहुत ज्यादा अमाउंट में, बहुत ज्यादा मात्रा में वो हीट और लाइट निकलती है। तो ऐसा सेलेस्टियल बॉडी जो कि बहुत बड़ा होता है, बहुत बिग होता है, बहुत हॉट होता है और वो गैस से बना होता है, उसमें बहुत ज्यादा मात्रा में हीट और लाइट निकलती है, तो वैसे सेलेस्टियल बॉडीज को हम क्या बोलेंगे? स्टार्स। स्टार्स, और स्टार्स यानी हमारा सन भी एक स्टार का ही एग्जाम्पल है। यानी स्टार्स तो बहुत सारे होते हैं लेकिन हमारा सन भी एक स्टार ही है। तो आप एक बात सोच सकते हो कि हमारा सन तो बहुत बड़ा दिखता है लेकिन बाकी सारे स्टार्स इतने छोटे क्यों दिखते हैं? तो ये इसलिए होता है कि बाकी सारे स्टार्स क्या हमें हमसे बहुत दूर हैं, लेकिन हमारा सन हमसे, हमारे पृथ्वी से उतना दूर नहीं है, वो पास है। अगर डिस्टेंस की बात करें तो सन और पृथ्वी की दूरी है 15 करोड़ किलोमीटर, यानी 15 करोड़ किलोमीटर। तो अगर आप क्वेश्चन आए कि which is the star of our earth, यानी हमारे पृथ्वी का तारा कौन है, तो उसका आंसर हम देंगे सन, यानी सन ही हमारे पृथ्वी का स्टार है।
तो आगे देखते हैं हम, While watching the night sky, we notice various patterns formed by different groups of stars. तो आपने रात को देखा होगा, आपने खुले आसमान में बहुत लोगों को ये करना बहुत पसंद होता है कि वो खुले आसमान में देखें। तो वहां क्या कभी-कभी क्या होता है कि कुछ तारे कुछ पैटर्न्स बना लेते हैं, निश्चित पैटर्न्स, मानो ऐसा लगता हो कि वो कुछ शेप दिखाना चाह रहे हो, तो आपने ये जरूर देखा होगा। तो ऐ-, ऐसा जब हो, जब बहुत सारे स्टार्स मिलके एक निश्चित शेप बना लें, एक वेरियस पैटर्न फॉर्म कर लें और उसमें बहुत सारे ग्रुप ऑफ स्टार्स हो, तो उस पैटर्न को हम बोलते हैं कॉन्स्टेलेशंस। यानी when a group of stars form a pattern, or we can say while watching at the night sky, you may notice various patterns formed by the different group of stars. They are known as constellations. तो आप यह डेफिनेशन याद रखना। या एग्जाम्पल दिया हमें उर्सा मेजर कॉन्स्टेलेशन, जो कि आकाश का एक कॉन्स्टेलेशन है, और उर्सा मेजर को हम बिग बियर के नाम से भी जानते हैं, बिग बियर। और आपने तो ये सुना होगा हमारा एक फेमस कॉन्स्टेलेशन है जिसको हम बोलते हैं सप्तऋषि, यानी सात ऋषि। आपने आसमान में कभी देखा होगा ऐसे 1 2 3 4 5 6 7, इस प्रकार के तारों में ऐसा ही पैटर्न फॉर्म होता है। तो ये सात तारों को नाम दिया गया है सप्तऋषि। तो होप आपको इसमें ज्यादा कंफ्यूजन ना हो, अगर कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट में जरूर बताइए। चलिए मैं आपको फिर से एक बार इसको समझा देता हूँ। अगर स्टार्स का क्या होगा, कोई एक निश्चित पैटर्न होगा आसमान में, यानी कोई ऐसा शेप बनाए, साइज वगैरह, जिससे देख के हमें कुछ शेप की याद आ जाए। ये आप देख सकते हो बेसिकली एक स्पून की तरह, यानी चम्मच की तरह दिख रहा है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, स्टार्स के कॉन्स्टेलेशन बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप याद रखना उर्सा मेजर या ग्रेट बियर बोलो, या हमारा हो गया सप्तऋषि वगैरह वगैरह। So let's move on to the next topic. So in ancient times, यानी पुराने जमाने में, people used to determine directions during the night with the help of stars. तो आज के जमाने में हमारे पास तो घड़ी होती है जिससे हम कभी चाहे टाइम पता कर सकते हैं, लेकिन पुराने जमाने में लोगों के क्या होता था कि रात के समय वो डायरेक्शन का पता नहीं लगा पाते थे। आज के पास हमारे पास कंपास होता है डायरेक्शन पता करने के लिए, लेकिन पहले तो ऐसा नहीं था। तो वो कैसे पता करेंगे कि कौन ईस्ट है, वेस्ट है, नॉर्थ है, साउथ है। आपको ये पता होगा कि अगर हम सन को देख के तो डायरेक्शन पता कर लेते हैं, यानी सन जिस दर से निकले राइज हो वो होता, होता है हमारा ईस्ट, जिस दर सेट हो वो होता है वेस्ट। तो हम अपने बचपन में पढ़ा होगा कि सन के तरफ हम अपना फेस करते हैं और अपने हाथों को फैला लेते हैं, फिर हमें न-, east west north south direction का पता चल जाता है। लेकिन एक दिक्कत जब आती है जब रात को, रात को तो सन हमारा नहीं होता है, तो तब हम डायरेक्शन का पता कैसे लगा सकते हैं। तो तब जो मदद करता है वो हमारा होता है पोल स्टार।
आपने इसमें से सभी ने इसे देखा ही होगा, लेकिन आपको ये नहीं पता कि यही पोल स्टार है। तो आप आज ही जाके रात को अपने चेक करना आसमानों में, जो तारा सबसे चमकीला होगा वही होता है पोल स्टार, और उसे हम ध्रुवीय तारा भी बोलते हैं। तो आसमान में सबसे चमकीला जो तारा होता है उसका डायरेक्शन क्या होता है, वो नॉर्थ डायरेक्शन या उत्तर दिशा में होता है। और फिर दिन को हम किससे पता करते हैं, सन से, जो कि ईस्ट डायरेक्शन में होता है। और रात को पता करते हैं हम पोल स्टार से, जो कि होता है नॉर्थ डायरेक्शन में, जिससे हम आसानी से पता कर सकते हैं डायरेक्शन। तो पुराने लोग, एंशियंट टाइम्स के लोग ऐसे ही डायरेक्शन का पता लगाते थे। तो होप आपको ये क्लियर होगा। तो some celestial bodies do not have their own heat and light, they are lit up by the light of stars, but such bodies are called planets. लेकिन कुछ सेलेस्टियल बॉडीज ऐसे होते हैं जिसके पास खुद का अपना लाइट नहीं होता है। जैसे हमारे अर्थ को ही देख लीजिए, हमारे मून को ही देख लीजिए, इन दोनों के पास अपना लाइट नहीं है। वो किससे चार्ज अप होते हैं, किससे लाइट प्राप्त करते हैं, स्टार्स से। तो वैसे बॉडीज को हम बोलते हैं प्लैनेट्स। तो हमारा अर्थ एक प्लैनेट है। तो नेक्स्ट टॉपिक दिया हुआ है हमारा solar system या solar system. तो solar system क्या होता है हमारा? हमारे solar system में एक ऐसा सिस्टम है जिसमें हमारा सन, हमारे एटो प्लैनेट्स, हमारे आठों ग्रह और उनके सैटेलाइट्स आते हैं। और इस ग्रुप को और उसमें बहुत सारे अदर सेलेस्टियल बॉडीज भी होते हैं जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे, जैसे कि एस्टेरॉइड। एस्टेरॉइड क्या होता है? वो होता है क्षुद्र ग्रह या धूमकेतु। और मीटियोरॉइड्स होता है हमारा उल्का पिंड। आपने एक बार जरूर सुना होगा कि एक बार हमारी पृथ्वी पर मीटियोर गिरा था और जिससे डायनासोर की पूरी प्रजाति खत्म हो चुकी थी। तो यही होता है हमारा मीटियोर्स। तो चलिए solar system में फर्स्ट मेंबर है जो कि हमारा सन, उसके बारे में देखते हैं। तो सन जो बेसिकली क्या है, हमारा सूर्य, वो हमारे solar system का, हमारे सौर मंडल का सेंटर है। यानी जो हमारा सौर मंडल है उसके बीच में है हमारा सन। यानी हम कह सकते हैं कि sun is the centre of our solar system. फिर दिया हुआ है it is huge and made up of extremely hot gases. तो हमारा सन बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा, आप इतना सोच भी नहीं सकते हो। और that is made of hot gases. The pulling force of sun binds all the entire solar system. और सन के अंदर क्या होता है, एक फोर्स होता है। इसके बारे में हम आगे के क्लासेस में साइंस में पढ़ेंगे। इस सन के क्या करता है, फोर्स लगाता है। आप इसका एग्जाम्पल ले सकते हो, अगर आप घर में खेलते होगे तो आप किसी पर फोर्स लगाते हो, खींचते हो तो आपकी तरफ खींचा चला आता है। तो सन के भी पास एक फोर्स होता है अपना, जिससे वो सारे प्लैनेट को खींचता है। लेकिन चकित कर देने वाली बात यह है कि वो फोर्स कॉन्टैक्ट फोर्स नहीं होता, यानी सन तो प्लैनेट्स को छू नहीं सकता, तो फिर उसके पास कौन सा फोर्स है जिससे वो प्लैनेट्स को अपनी तरफ खींचता है। तो मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ, that is force is known as gravitational force. इसके बारे में आप नाइन्थ क्लास एट्थ क्लास में बेसिकली पढ़ोगे।
तो होप आपको सन के बारे में समझ में आ गया हो। सो, एक और पॉइंट दिया हुआ है, the sun is the ultimate source of heat and light for our solar system. हमारे सौर मंडल में, हमारे solar system में जितना भी हीट एंड लाइट का रिक्वायरमेंट होता है वो किससे पूरा होता है? हमारे सन से। हमारा सूर्य ही है हमारे solar system का ultimate source of energy. So our next topic is planets. Planets यानी हमारे ग्रह। सो द वर्ड प्लैनेट, जो शब्द प्लैनेट हम बोलते हैं वो क्या आता है? एक ग्रीक शब्द से आता है जिसका नाम है प्लैनेटाई, विच मीन्स वंडरर्स। वंडरर्स का मतलब होता है बंजारे, यानी जो इधर उधर घूमते हैं। और आपने पढ़ा ही होगा कि जो प्लैनेट्स है हमारा अर्थ है वो सूर्य का चक्कर लगाता है। तो ग्रीक वर्ड्स के अनुसार प्लैनेट का अर्थ होता है वंडरर्स। सो हमारे सौरमंडल में एट प्लैनेट्स हैं, आठ तो ग्रह हैं। हमारे solar system में पहले नाइन प्लैनेट्स थे, लेकिन अब इसे एट कर दिया है। तो हम देख लेते हैं ये ग्रह। पहला है हमारा मर्क्यूरी। मर्क्यूरी मैं हिंदी में भी बता देता हूँ, मर्क्यूरी यानी हमारा बुध ग्रह। फिर आता है हमारा वीनस। मरकरी जो है हमारे सन के सबसे पास वाला ग्रह होता है। फिर आता है हमारा वीनस यानी शुक्र। फिर आता है हमारी हमारी पृथ्वी, हमारा अर्थ जो कि है थर्ड है हमारे सन से। फिर आता है मार्स यानी मंगल। फिर जुपिटर। जुपिटर हमारे solar system का सबसे बड़ा ग्रह है और मर्क्यूरी सबसे छोटा ग्रह। फिर जुपिटर यानी बृहस्पति। फिर आता है हमारा सैटर्न यानी शनि। फिर यूरेनस या और नेपच्यून। तो ये बेसिकली हमारे आठ ग्रह हो चुके हैं। मैं आपको रिप्रेजेंट करके एक बार दिखा देता हूं इन ग्रहों को। तो ये रहा पहले हमारा सन, फिर यहाँ फर्स्ट ग्रह है हमारा Mercury, Venus, Earth, Mars, Mercury. एक बार अच्छे से दिखा देते हैं। This is sun, this is Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. तो ये हुए हमारे आठों के आठों ग्रह। हमारे solar system में पहले एक नाइन्थ प्लैनेट था जो कि हमारा था प्लूटो, लेकिन उसके बाद 2007 में उसको ग्रहों के नाम से हटा दिया गया क्योंकि उसमें साइंटिस्ट ने सहमति नहीं दी कि वो एक ग्रह बन सकता है। तो अब बेसिकली हम हमारे पास हमारे solar system में आठ ही ग्रह हैं जो कि Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. Sun से सबसे पास है हमारा मर्क्यूरी और सबसे दूर है हमारा नेपच्यून। तो आपको पूछा जा सकता है which is the nearest planet, तो आप बोलोगे मर्क्यूरी। सबसे फर्दरेस्ट यानी सबसे दूर है हमारा नेपच्यून। और वो प्लैनेट जहाँ लाइफ पॉसिबल है वो है हमारा अर्थ। सबसे गर्म प्लैनेट, सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट है हमारा वीनस। हमारा मर्क्यूरी हमारे सन के पास भी है, लेकिन सबसे हॉट प्लैनेट है हमारा वीनस, जहां हर एक टाइम 400 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा तापमान होता है। अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ा प्लैनेट कौन है तो आप दोगे जुपिटर, और सबसे छोटा प्लैनेट कौन है तो आप दोगे मर्क्यूरी। तो होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। सो आगे देखते हैं। तो अगर हम अर्थ के बारे में बात करें तो हमारा अर्थ, तो all the eight planets of the solar system move around the sun in fix path. तो हमारे जो solar system में सारे के सारे प्लैनेट क्या करते हैं, सन का चक्कर लगाते हैं। और वो जो पाथ हो गया जिस इसमें सारे के सारे प्लैनेट सन का चक्कर बना लगाते हैं, तो वो पाथ फिक्स होता है। यानी ऐसा नहीं कि ये इसके पाथ में चला जाए या ये इसके पाथ में चला जाए, सबका एक फिक्स पाथ होता है। और उस फिक्स पाथ को हम बोलते हैं ऑर्बिट्स। यानी the path on which the planet revolves around the sun, that path is known as orbit. फिर यहाँ दिया हुआ है मर्क्यूरी इज द नियरेस्ट, मैंने बता दिया है, और नेपच्यून हमारा फारदेस्ट यानी सबसे दूर। Venus because is shape and size to the earth is considered earth twin. शुक्र ग्रह को बेसिकली जो वीनस है वो उसको अर्थ का जुड़वा कहा जाता है, क्योंकि वो शेप एंड साइज में बिल्कुल अर्थ की तरह ही लगता है, लेकिन वो बहुत गर्म होता है, वहां लाइफ पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ एक पॉइंट दिया है जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि 2006 में क्या हुआ था। बेसिकली प्लूटो एक ग्रह था, लेकिन अगले साल ही 2007 में उसको ग्रह के नाम से हटा दिया गया, उसको ऐसे ही एक सेलेस्टियल बॉडीज कंसीडर कर दिया गया, उसे ग्रह नहीं माना गया। तो यहाँ हमने solar system के बारे में समझ लिया। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हमारा हमारी अर्थ यानी हमारी पृथ्वी। सो हमारी पृथ्वी क्या है कि साइज के मामले में इस solar system की फिफ्थ सबसे बड़ी प्लेनेट है और थर्ड है यानी नियरेस्ट टू द सन में मर्क्यूरी और वेनस के बाद हमारा आता है अर्थ। और हमारी अर्थ कंप्लीट सर्कल नहीं है, आपने पढ़ा होगा earth in the shape of a the slightly flatten at the poles. तो जो हमारा अर्थ है जो थोड़ा सा फ्लैटेंड है पोल्स के पास, तो ये होता है हमारा बेसिकली नॉर्थ पोल और ये होता है हमारा south pole. And it is a shape of a geoid. Geoid मतलब वैसा शेप जो कि अर्थ की तरह हो, यानी the shape of the earth is known as geoid. आप ये याद रखना, the shape of the earth is known as geoid. So conditions favorable to support life are found only on the earth, which is listed as follows. यानी पूरे सिस्टम solar system में केवल हमारी पृथ्वी ही है, केवल हमारा अर्थ ही है जिस पर लाइफ पॉसिबल हो सकता है। तो क्यों ऐसा है, इसका हमें पॉइंट्स वाइज दिया है, उसे भी हम अच्छे से देख सकते हैं कि वो क्या-क्या कंडीशन है। तो क्या है, presence of air with life process like oxygen. तो पृथ्वी पर क्या है, ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन जो कि हम सांस लेते हैं, हम ऑक्सीजन के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते। और अर्थ पर ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है, 21%, जिससे हमें सांस लेना यानी लाइफ पॉसिबल हो पाया है। अर्थ ना तो ज़्यादा गर्म है ना तो ज़्यादा ठंडा, इसीलिए वहाँ लाइफ पॉसिबल आसानी से हो पाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट है प्रेजेंस ऑफ वाटर। अर्थ में क्या है, वाटर की प्रेजेंस अच्छी खासी है, जिससे हम हमारा वाटर रिक्वायरमेंट भी पूरा हो जाता है। तो फ्रॉम द आउटर स्पेस, यानी आप अगर आप पृथ्वी के बाहर से देखोगे तो the earth appears blue because of its two third surface is covered by water. पृथ्वी क्या दिखता है, ब्लू दिखता है, यानी नीला कलर का दिखता है, क्योंकि उसका दो तिहाई पार्ट पानी से कवर एकदम हो चुका है। तो इसीलिए पृथ्वी को हम बोलते हैं ब्लू प्लैनेट। यानी which is a blue planet, blue planet का आंसर होगा हमारा अर्थ। अगर पूछे रेड प्लैनेट तो होगा मार्स। तो ऐसे ही वगैरह वगैरह। तो अर्थ के बारे में हमने बहुत आसानी से समझ लिया है। So our next topic is moon. Moon यानी हमारा चांद, हमारा चंद्रमा। तो और अर्थ वन नेचुरल सैटेलाइट। तो इसको समझने से पहले हम पहले ये समझ लेते हैं कि सैटेलाइट होता क्या है। और सैटेलाइट यहाँ दिया है नेचुरल सैटेलाइट, यानी नेचुरल सैटेलाइट क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं कि satellite is a celestial bodies that moves around the planets. So celestial bodies ऐसे होते हैं जो कि प्लैनेट्स के अराउंड यानी प्लैनेट्स के आसपास मूव करते हैं। And in the same way that the planet move around the sun. मैंने आपको पहले बताया कि जो हमारा सन है, हमारा सूर्य है, पृथ्वी का, हमारे solar system का सेंटर है, उसके आसपास क्या होता है कि सारे के सारे ग्रह मूव करते हैं। और थर्ड आता है हमारा अर्थ। तो हमारे अर्थ को भी चक्कर लगाता है कोई, वो होता है हमारा मून। तो मून अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट है। तो ऐसा सैटेलाइट जो कि क्या करे कि प्लैनेट्स का चक्कर लगाए, प्लैनेट के अराउंड रिवॉल्व करे, तो उसको हम बोलते हैं सैटेलाइट। तो सैटेलाइट भी दो टाइप्स के होते हैं, हम भी उसको देख लेते हैं। So first satellite is our natural satellite, then is our artificial satellite और also known as human made satellite. तो सैटेलाइट टू टाइप्स के होते हैं, पहला है हमारा नेचुरल सैटेलाइट और दूसरा है हमारा आर्टिफिशियल सैटेलाइट। तो वैसे सैटेलाइट जो कि सब प्लैनेट के नेचुरली होते हैं, तो वैसे सैटेलाइट को हम बोलेंगे नेचुरल सैटेलाइट। और ऐसे सैटेलाइट जो कि आर्टिफिशियल डिजाइन किया जाता है साइंटिस्ट द्वारा, और वैसे सैटेलाइट को हम बोलते हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट या ह्यूमन मेड सैटेलाइट। तो आपने देखा होगा ऐसे भी सैटेलाइट लोग साइंटिस्ट बनाते हैं और स्पेस में भेजते हैं, जिससे क्या होता है रॉकेट के द्वारा, जिससे क्या होता है कि स्पेस के बारे में हमें इंफॉर्मेशन पता चलती है। आपने तो अभी अभी हमारे चंद्रयान मिशन के बारे में तो देखा ही होगा टीवी पर, कैसे सैटेलाइट था जो हमारे इंटर स्पेस में गया था। तो ये टॉपिक सेकेंड पॉइंट दिया हुआ है हमें। It appears so big because it is near to our planet than the other celestial bodies. तो ये जो चंद्रमा है, ये हमारा मून हमें बड़ा क्यों दिखता है? क्योंकि वो सारे ग्रहों की अपेक्षा, हम तो अर्थ से मर्क्यूरी, वेनस, जुपिटर, सैटर्न वगैरह को नहीं देख सकते, लेकिन हमें मून दिखता है। क्यों? क्योंकि वह, वह हमारे अर्थ से बहुत पास है। डिस्टेंस की बात करें तो मून और अर्थ का डिस्टेंस है three lakh eighty four thousand four hundred and kilometres, यानी तीन लाख चौरासी हजार फोर हंड्रेड एंड किलोमीटर्स, जो कि हमारा अर्थ और मून का डिस्टेंस है। So the moon moves around the earth. ये हुआ हमारा अर्थ और उसका चक्कर लगाता है हमारा मून। तो ये कितना टाइम लेता है अर्थ का चक्कर लगाने में? आपने ये तो सुना होगा कि अर्थ जो है हमारे सन के चक्कर लगाने में कितना टाइम लेती है। हमारी अर्थ सन का चक्कर लगाने में टाइम लेती है 365 डेज, और इसी टाइम पीरियड को हम बोलते हैं वन ईयर, यानी एक साल। यानी एक साल वह टाइम होता है जितना टाइम में अर्थ हमारे सन का चक्कर लगाती है, और इसको बोलते हैं हम रेवोल्यूशन। तो यहाँ क्या होता है, मून भी रिवॉल्व करता है अर्थ के अराउंड, लेकिन वो कितना टाइम ले लेता है, 27 डेट एंड 8 आवर्स, यानी 27 घंटे 8 मिनट। और ये टाइम पीरियड होता है हमारा इक्वल, इक्विवेलेंट टू, यानी लगभग एक महीने के आस पास। So it is exactly time to complete one spin of earth. और इसी टाइम में हमारा अर्थ एक स्पिन पूरा करती है। स्पिन का मतलब होता है, एक हुआ हमारा रिवोल्यूशन यानी सन के आस चारों तरफ घूमना, और दूसरा हुआ हमारा रोटेशन। रोटेशन क्या होता है कि अर्थ सन के आसपास घूमने के साथ साथ अपने भी ऑर्बिट पर रोटेट करती है, अपने भी ऑर्बिट पर घूमती है, और उसको हम बोलते हैं रोटेशन। तो इतना ही टाइम में अर्थ अपना वन स्पिन पूरा करती है, जिससे क्या होता है कि हम that makes only one side of the moon visible from the earth. इसीलिए हम पूरा पूरी चांद को हमारे अर्थ से नहीं देख सकते हैं, सिर्फ हमारे मून का एक ही पार्ट, आधा ही पार्ट हम अर्थ से देख पाते हैं।
सो मून में भी क्या है, बेसिकली लाइफ पॉसिबल नहीं है, उसके पास कोई भी फेवरेबल कंडीशन नहीं है लाइफ के पॉसिबिलिटी के लिए। तो मून पर है क्या, उसमें plains, mountains and depression. Moon में बहुत सारे पहाड़ हैं और प्लेन्स भी हैं, लेकिन वाटर वगैरह नहीं है, ना ही वहाँ कोई इन्वायरमेंट है। तो इसलिए मून में बहुत सारे हमें शैडोज दिखता है। आपने देखा होगा मून पे या काला काला कुछ धब्बा की तरह दिखता है, वो बेसिकली होते हैं माउंटेन्स एंड प्लेन्स। तो यहाँ हमने मून के बारे में भी पढ़ लिया। तो हमारे बुक में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट दिया हुआ है कि Neil Armstrong was the first man to step foot on the moon, यानी नील आर्मस्ट्रॉन्ग वो पहले इंसान है जिन्होंने चाँद पर अपनी कदम रखी थी। आप ये याद रखना, N E I L A R M S T R O N G, Neil Armstrong. और डेट भी आप याद रख सकते हो, दैट इज 21 जुलाई, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई 1969। तो होप आपको ये क्लियर हो गया हो। अगले टॉपिक को देखते हैं जो कि है asteroid. So they are numbers of tiny bodies which are move around the planets. तो बहुत सारे छोटे छोटे ऐसा बॉडीज होते हैं जो कि प्लैनेट्स के अराउंड ऐसे ही रोटेट करते हैं रैंडमली, वो होते हैं हमारे एस्टेरॉइड। तो इसको हम बोलते हैं बेसिकली क्षुद्र ग्रह, यानी छोटा ग्रह जो प्लैनेट के आसपास रोटेट करता है। और ये सबसे ज्यादा कहाँ फाउंड, सबसे ज्यादा कहाँ पाए जाते हैं? मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट में ये एस्टेरॉइड अधिकतर रोटेट करते हैं। और हमारे अर्थ में भी ये कभी-कभी रोटेट करते हैं छोटे-छोटे, लेकिन वो हमारे जुपिटर प्लैनेट जो है, आप समझ सकते हो कि ये हमारे अर्थ का फ्रेंड कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि ये जुपिटर प्लैनेट ही होता है कि अर्थ के पास जो आते हैं एस्टेरॉइड उसे ये अपनी तरफ खींच लेता है। क्यों, जैसा कि हमने पढ़ा कि सन सारे प्लैनेट्स को खींच कर रखता है, उसी तरह जुपिटर भी क्या करता है कि अर्थ के तरफ जो सैटेलाइट आते हैं, जो asteroids आते हैं, उसे खींच के अपने तरफ रख लेता है, जिससे अर्थ सेफ हो पाता है। सो साइंटिस्ट बिलीव करते हैं कि these are the parts of the planets which are found explosion of a part many year ago. तो साइंटिस्ट ये सोचते हैं कि क्या होता है कि जो प्लैनेट्स होंगे कोई कोई वो टूट कर बिखर गए होंगे और उसी में से टुकड़े टुकड़े में से हमारा एस्टेरॉइड का फॉर्मेशन हो गया हो, ऐसा साइंटिस्टों का मानना है एस्टेरॉइड के फॉर्मेशन के बारे में। So our next topic is meteors, meteorites. So meteoroids को देख लेते हैं। So small pieces of rocks which move around the sun are called meteoroids. तो ये सन के आसपास ये जो घूमते हैं इसे हम बोलते हैं meteoroids. Some these objects come close to the earth and drop upon it. तो ये कभी-कभी क्या होता है कि अर्थ के क्लोज आ सकते हैं, अर्थ के एटमॉस्फेयर में आ सकते हैं और उसमें प्रवेश कर जाते हैं। तो ये अर्थ के एटमॉस्फेयर में प्रवेश करते हुए क्या होता है कि ये घर्षण पैदा होता है। आपने देखा होगा कि पत्थर पर पत्थर पटकने से आग निकल आता है, तो यहाँ भी वही होता है। अर्थ के जैसे ही एटमॉस्फेयर में एंटर करते हैं तो घर्षण पैदा होता है, घर्षण यानी फ्रिक्शन, और उसी फ्रिक्शन के कारण ये जलने लगते हैं और इसमें से आग निकल आता है। So meteor sometimes does not get burn completely and strike the earth surface creating hollow. तो कभी-कभी ये आसमान में ही जल जाते हैं और कभी-कभी नहीं जल पाते पूरी तरह से, तो ये अर्थ पर गिर आते हैं और इससे बहुत बड़ा डिस्ट्रक्शन, बहुत बड़ी तबाही हो जाती है। लास्ट तबाही हमारे लाखों करोड़ों साल पहले हुआ था, आपने देखा होगा जब डायनासोर्स रहा करते थे। तो नेक्स्ट टॉपिक इज गैलेक्सी। तो गैलेक्सी क्या है? बहुत बड़ा ह्यूज सिस्टम होता है जिसमें बहुत सारे स्टार्स होते हैं, बिलियंस ऑफ स्टार्स। तो बिलियंस आप सोच सकते हो बेसिकली कितना बड़ा नंबर होता है। So one tens, hundred thousand, ten thousand, hundred thousand, million, ten million, hundred million, billion. आप सोच सकते हो बिलियन एक कितना बड़ा नंबर होता है। तो हमारे गैलेक्सी में बिलियंस ऑफ स्टार्स है एंड उतना ही क्लाउड्स है, डस्ट है और गैसेस भी है। और उसके अंदर बेसिकली क्या है, there are millions of such galaxies that make the universe. और एक ही गैलेक्सी नहीं है हमारे यूनिवर्स में, बहुत सारी लाखों करोड़ों गैलेक्सियां हैं जो कि हमारे यूनिवर्स को बनाती है। आपको पता होगा हमारे गैलेक्सी का क्या नाम है। हमारा गैलेक्सी जो जिसमें हमारा अर्थ है, हमारा solar system है, उस गैलेक्सी का नाम है मिल्की वे यानी आकाश गंगा। गैलेक्सी का मतलब होता है आकाश गंगा, और हमारी गैलेक्सी है मिल्की वे गैलेक्सी। तो galaxy is the cluster of millions of stars. Galaxy में बहुत सारे स्टार्स होता है that appears as glowing path across the sky on the night, clear night. और ये क्या होता है, बहुत सारे ग्लोइंग स्टार्स का समूह होता है जो कि हम रात को देख सकते हैं आसानी से, ये तारे आसमान में जब चमकते हैं। तो इसकी आकाश गंगा नाम कब पड़ी? तो इसका आकाश Ganga on the basis of imagination done in the ancient India. तो एंशिएंट इंडिया में एक इमेजिनेशन, क्या इमेजिनेशन किया गया? That it is a river of light flowing in the sky. So आकाश का मतलब होता है स्काई और गंगा का मतलब होता है रिवर, यानी स्टार स्काई में रिवर, इसीलिए इसका नाम पड़ा आकाश गंगा। यानी आसमान में जैसे तारे चमकते हैं, मानो ऐसा लगता हो कि आसमान में तारों की यानी प्रकाश की नदी बह रही हो, तो इसीलिए इसका नाम पड़ गया हमारा आकाश गंगा यानी मिल्की वे गैलेक्सी। तो यहाँ पे हमने अपना चैप्टर फिनिश कर लिया है। हमने अपना सिक्स geography के book the earth our habitat के फर्स्ट चैप्टर को जो था the earth in the solar system, यानी हमारे solar system में अर्थ क्या है और अर्थ कितना बड़ा प्लेनेट है। अर्थ, जैसा कि हमने देखा कि अर्थ हमारे सन से थर्ड प्लेनेट है और इस solar system का फिफ्थ सबसे बड़ा प्लेनेट है। हमने देखा कि सारे ग्रहों के मुकाबले हमारे अर्थ पर लाइफ कैसे पॉसिबल हो सकती है। अर्थ में हमारे ऑक्सीजन मिलता है जो कि हम ह्यूमंस लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो कि प्लांट लेते हैं। हमारे अर्थ पे वाटर है, एटमॉस्फेयर है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि लाइफ के फेवरेबल कंडीशंस के लिए इंपॉर्टेंट होती है। तो होप आपको ये चैप्टर पूरी तरह से क्लियर हो गया हो। अगर आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइए। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ। Till then stay creative, keep learning and most of all have fun. Thank you for watching. See you again. Bye bye.